हालो स्टुडेंट्स यहां देखिए एक पॉप अप विंटो है जिसमें लिखा गया है क्या आप अपना कैमरा यूज करना चाहते हो अगर मैं अलाउ कर दूंगा तो यह देखिए वेबकाम एक्सेस हो गया वेबकाम इसलिए एक्सेस करते हैं ताकि अगर आपको अपने वैबसाइट के माध्यम से लाइव स्ट्रीमिंग करनी है तो इसलिए आप कर सको यह कोड बड़ा ही सिंपल होका इस कोडिंग को करनी के लिए सिंपली हम एक लाइबरेरी यूज करेंगे वेबकाम.js आप सौज क पर सकते हो गूगल पे और जो गीठाब का लिंक आए ये देख लिजी लिंक को आएशे देख कर पाए चाल लेंगे वैसे डेस्क्रिप्शन में ये लिंक होगा आप वहां से प्राप्त कर सकते हो ये जो क्लोन और डाउनलोड का ओप्शन है यहां से डाउनलोड कर लीजे डाउनलोड होने के बाद आप इसे एक्स्ट्रैक्ट कर लो क्योंकि ये जी फोल्डर में होका एक्स्ट्रैक्ट होने के बाद ये डेक्स्टोप पे जाये का इतना स्वारा फोल्डर मिलेगा आपको इसके अंदर से बस आपको ये वेबकैम.js वाला फाइल निकाल कर बाहार रख लेना है अब आप इसको अपने प्रोजेक्ट में इंप्लिमेंट करो जैसे मैंने प्रोजेक्ट के नाम का एक फोल्डर क्रियेट किया और इसमें आप इसे ऐसे रख दो इतना करने के बाद अब इसको अब आपको वेबकेम का साइज सेट करना है और फिर इसके अंदर से सेट फंक्शन को एक्सेस करेंगे यहाँ देखें यहाँ जेशन नोटेशन में विर्थ को set करेंगे मैंने विर्थ इसका define कर दिया 720 अब इसके बाद इसका height आप set कर दो height मैंने define कर दिया 480 इतना करने के बाद आपको define करना है कि जो camera access होगा वो इस development के अंदर देखना चाहिए तो ऐसा करने के लिए webcam के अंदर तो आप इस तरह सा attach के अंदर pass कर दो जरा इसको save कीजिए save होई करना है जहाँ पर आपका project folder हो मैंने index.html के नाम से शेव कर दिया आशेरन करता हूँ यह देखें message आया allow करता हूँ यहाँ देखें camera access हो गया अब इस library का use करके अगर आपको live streaming करनी है तो node.js के साथ implement और वीडियो का एक एक पार्ट चंक में receive करेंगे और user की system तक deliver करते जाएंगे piping method के अनुशार अब इस तरह की technology आप शीखना चाहते हो तो आप आप आमारी online software engineering classes में आशकते हो यह सब कुछ आपको step by step शिखाया जाएगा वीडियो परफेक्शन लगाओ तो वीडियो को like क चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करे वैप इंस्टेट्यूट के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद